Hi everyone, this is Pawan Sharma. Market को एनालाइज करते हैं कल के लिए, शुरुआत करते हैं nifty के साथ में। इस वीडियो में हम एक nifty का ऑप्शन स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे, ऑप्शन स्ट्रेटजी, और साथ में ही banknifty का भी हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर हमारा आउटलुक रहेगा थर्सडे के लिए, जो अभी I think twelfth of September है, और यहाँ पर हमारा आउटलुक रहेगा उस स्ट्रेटजी का वेडनेसडे, मतलब तीन दिन दो चार दिन के लिए आप इसको स्ट्रेटजी को बिल्ड कर सकते हैं। आपने नोटिस भी किया होगा मैं बहुत कॉमन मेथड यूज़ करता हूँ फॉर माई एनालिसिस, जहाँ पर मेजरली मेरा सारा फोकस होता है सपोर्ट रेसिस्टेंस पे। तो इस टाइम पे जो मेथड्स मैं यूज़ कर रहा हूँ उनके बेसिस पे सपोर्ट और रेसिस्टेंस कहाँ कहाँ निकल के आ रहे हैं, बिकॉज यही चीज़ आपको यहाँ पर स्ट्रेटजी के अंदर देखने को मिलेगी। अगर आप यहाँ पर ये लाइन ड्रॉ देखेंगे, ये जो छोटा सा लाइन है, ये है हमारे पास 25,000, जो एक मेजर रेसिस्टेंस है इस टाइम पे। इस टाइम तो आप ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा कॉल राइटिंग 25,000 पे हो रहा है। बाकी अगर आप ट्वेंटी फोर एट फिफ्टी पे भी देखेंगे तो ये पहले भी कहीं ना कहीं इन लेवल्स के आसपास देखिएगा, ये वही लेवल है जो पहले nifty ने as a support as a resistance use किया था, तो इसी लेवल के आसपास आ गया। गिफ्ट nifty की बात करें, थोड़ा सा नेगेटिव में इस टाइम चल रहा है, I think 150 point negative में गिफ्ट nifty ट्रेड कर रहा है। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो हमारा ये वाला लेवल है रिट्रेसमेंट का, जो 38.2 है, nifty इसी के नीचे कहीं ना कहीं ओपन करेगा। और जो ये आप ये रेनबो कलर देख रहे हैं ना, ये rainbow colour basically Gann fan है। गैन थ्योरी बेसिकली वैसे तो देखिए डेढ़ सौ साल पुरानी है। इसको जब मिस्टर गैन ने बनाया था तो कहीं ना कहीं इसका जो लॉजिक है वो एस्ट्रोलॉजी के साथ में मिक्सअप है। बट आज भी अगर इसको आप इंप्लीमेंट करते हैं ना अपनी ट्रेडिंग सेटअप में, कुछ नहीं तो आपको शानदार एक सपोर्ट रेसिस्टेंस का कॉन्सेप्ट मिल जाता है। तो जो नीचे का लेवल है ये हमारे पास में है twenty four six twenty five का लेवल, सिक्स ट्वेंटी फाइव का लेवल। ये अगर आप यहाँ चेक करेंगे तो कहीं ना कहीं दोनों तरफ से, मतलब आपके रिट्रेसमेंट लेवल की तरफ से भी और अब आपके गैन फैन की तरफ से भी, ये आपके लिए एक मेजर सपोर्ट निकल के आएगा। उसके नीचे अगर आप चेक करेंगे तो ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड है, और फिर अगर ये नीचे गिरेगा तो आपके पास में ट्वेंटी फोर टू हंड्रेड से लेकर टू फिफ्टी के लेवल मिलेंगे। और उस जब हम nifty को लेकर एक हमने अलग वीडियो भी बनाया है और जिसमें आपको कंप्लीट nifty Analysis किया है, वहाँ पर हमने डिस्कस किया था कि nifty ऐसे नहीं गिरने वाला है, nifty कहीं ना कहीं लेवल को टच करेगा, राइज करेगा और फॉल करेगा। ये क्यों? एलियट वेव थ्योरी, उसमें मैंने डिस्कस किया है, जरूर चेक कीजिएगा। तो ये सारी एनालिसिस ये कह रही है कि मार्केट अभी कहीं ना कहीं हमारा ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड के आसपास और ट्वेंटी फाइव एट फिफ्टी के या नाइन हंड्रेड के आसपास आपको देखने को मिलेगा इन कमिंग वीक। ना तो बहुत बड़ा फॉल है, ना ही बहुत बड़ा राइज है, बस इतना ही आपको ध्यान रखना है फिलहाल के लिए। और इसी बेसिस पे अगर मैं यहाँ पर आपसे कहूँ Twenty four nine hundred and twenty four four fifty या फोर हंड्रेड कह लीजिएगा, इसी जोन में nifty अगर अपने आप को होल्ड कर लेता है या इसी के आसपास, क्योंकि देखिए राइज के चांस तो बहुत कम है, तो आपके लिए स्ट्रेटजी बहुत आसान रहेगी। तो इसी के बेसिस पे, और ऑप्शन चेन भी यही बात कर रही है, तो उस के बेसिस पे मैंने क्या किया है, nifty का एक स्ट्रेटजी बनाया है। यहाँ पर अगर आप चेक करेंगे, यहाँ पर आप ट्वेल्थ सितंबर का, आ, मैं थोड़ा सा इसको ऊपर कर देता हूँ, मुझे लग रहा है आपको दिखाई नहीं देगा, ये आपको थोड़ा सा आप ठीक नजर आएगा, रुकिएगा एक सेकेंड, ये आई थिंक सो, हाँ अब तीनों लेवल आपको नजर आ रहे हैं। यहाँ पर नोटिस कीजिएगा, आपको चूज करना है ट्वेल्थ सितंबर का एक्सपायरी, जहां पर बी लिखा है ये बाय है, तो आपको बाय करना है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का पुट, एक लॉट जो अभी ट्रेड कर रहा है टू थर्टी के आसपास, अभी हो सकता है आपको ये दो सौ के आसपास मिलेगा मंडे को, बट लेवल सेम रहेंगे, थोड़ा सा प्रीमियम में चेंज मिल सकता है, बट लेवल में चेंज, स्ट्राइक प्राइस आपकी सेम रहेंगी। दूसरा आपको क्या करना है, आपको सिक्स फिफ्टी का एक पुट सेल करना है, that as of now seventy seven hundred पे, सेवेंटी सेवन रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है, तो आपको साठ रुपये मिले। और uh, एक और आपको लेग सेल करने है, मतलब तीन लेग स्ट्रेटजी रहेगी, वो रहेगी ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड। तो twenty four five hundred, twenty four six fifty sell रहेंगे और twenty five thousand deep in the money buy रहेगा। ये मैंने इसलिए लिया कि किसी गलती की वजह से अगर हम मार्केट जहां पर है आज वहां पर भी अगर होल्ड कर लेता है ना, तो बढ़िया से आपको लॉस नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपका जो कैपिटल रिक्वायरमेंट रहेगा that will be seventy thousand, maximum profit रहेगा that will be six thousand के अराउंड। थ्री हंड्रेड के नीचे आपको अनलिमिटेड लॉस मिलेगा, लेकिन यहाँ तक पहुंचते पहुंचते बहुत बड़ा टाइम है, यहाँ तक पहुंचते पहुंचते हम उसको एग्जिट भी कर सकते हैं। और अगर ये twenty four eight I would say nine hundred के ऊपर जाकर क्लोज करेगा, कल हो सकता है एट एटी आपको मिले, तो एट एटी से नाइन हंड्रेड के ऊपर जाकर क्लोज करेगा तो आपको एक माइनर सा लॉस मिलेगा। अभी जो मुझे नजर आ रहा है वो है आपका ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का, तो आई थिंक चौबीस सौ तेईस सौ रुपये का आपका मैक्सिमम लॉस रहेगा। रिटर्न की बात करें तो नौ परसेंट से आठ परसेंट का आपको रिटर्न मिलेगा। तो एक अच्छा स्ट्रेटजी हम होल्ड कर सकते हैं, रोज रोज ट्रेड करने की जरूरत नहीं है। कोई अगर मुझे लगेगा कि यार अच्छा सा पुट बाय की अपॉर्चुनिटी मिल रही है जहां पर नेकेड पुट बाय कर सकते हैं, तो वो मैं अपडेट कर दूंगा आपको टेलीग्राम पर। तो टेलीग्राम चैनल को अगर आपने ज्वाइन नहीं किया, उसका पार्ट अगर आप नहीं है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसी वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, बिना सब्सक्राइब किए वीडियो देख रहे हैं, तो पहला काम यार सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, आने वाली सारी वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। टेलीग्राम के अलावा कुछ डीमेट अकाउंट के लिंक्स और हमारे वेबसाइट का लिंक भी आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा, तो आप उनको यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास में nifty का आउटलुक। और जैसे मैंने कहा कि फिलहाल हम कोई भी नेकेड ट्रेड के लिए एज ऑफ नाउ अभी रेडी नहीं है। मार्केट में अगर लाइव मार्केट रहेगी तो हम सोचेंगे, ये मुझे लग रहा है ठीक है, एक हफ्ते के अंदर अगर आपको चार दिन के अंदर आठ से नौ परसेंट रिटर्न मिलेगा, I think that is more than enough. बाकी कुछ लेवल्स हमने डिस्कस किए हैं nifty वाली वीडियो में, उसको जरूर चेक कीजिएगा। और ये बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, कोई भी ट्रेड लें अपने फाइनेंशियल एडवाइजर जरूर सलाह करें। चलिए banknifty चल, हमारा अगला इंडेक्स रहेगा banknifty. banknifty ने ट्रेडर्स को काफ़ी निराश किया है।
एवरीबडी वाज एक्सपेक्टिंग कि bank nifty में एक ब्रेकआउट आएगा। इससे पहले भी अगर आप देखेंगे bank nifty ने जितनी बार भी इस लाइन को टच किया था, हमने हर बार यही बात कहा था कि bank nifty एक ब्रेकआउट इंडिकेट कर रही है, और अगर ये ब्रेकआउट आया तो bank nifty के साथ साथ में nifty भी भागेगा बिकॉज वेटेज की वजह से। लेकिन पीएसयू बैंक की वजह से, पीएसयू बैंक में सेलिंग की वजह से bank nifty ने सबको निराश किया और bank nifty अब जिस स्टेज पे है ना, पहले हम बात कर रहे थे कोई बात नहीं, जब तक 51,000 के ऊपर bank nifty है कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आप बिंदास सब बाय ऑन डिप कीजिएगा। ये लेवल ब्रेक हो जाता है तब आपको कोई ट्रेड बाय की तरफ नहीं लेना। और क्लोजिंग की बात करें तो देखिए 576 का है। इस टाइम पे अगर मैं आपको ऑप्शन चेन का बताऊं, जिसको ओआई एनालिसिस भी कहते हैं, तो मैक्सिमम यहां पर आते हैं रेसिस्टेंस। मैक्सिमम रेसिस्टेंस हमारे पास में है 51,000 का, राइट। हल्का फुल्का हमारे पास जो सपोर्ट है, मतलब बहुत ज्यादा नहीं, बहुत हल्का फुल्का सपोर्ट है, वो है 5500 का। और इसके नीचे फिर सीधा हमारे पास 50,000 है एंड 49,000 है। तो हम ये मान सकते हैं कि हमारा कोई भी ट्रेड 50,000 के जब तक ऊपर है bank nifty तो हमारा सेल नहीं बनता है, और नीचे आने के बाद में आप सेल इनिशिएट कर लीजिएगा। वापस से बाउंस बैक करके अगर क्लोजिंग 650 के ऊपर देना शुरू कर दे, 650, सेवन हंड्रेड के बीच में अगर देना शुरू कर दे, तो समझ जाइएगा कि bank nifty कहीं ना कहीं 5500 को होल्ड करने की कोशिश कर रही है और वापस से हिट करके वो 51,000 को भी टच कर सकती है। और जब तक 50 के नीचे है डेफिनेटली सेल बना रहेगा और हम भी उसी तरफ रहेंगे। तो इसी यही हमारा आउटलुक रहेगा कमिंग वीक के लिए। तो हम ये कर सकते हैं कि अगर 51,000 ब्रेक करता है bank nifty, ये वाला लेवल ब्रेक, सॉरी 51,500 ब्रेक करता है bank nifty, तो आप पुट बाय करेंगे टारगेट के लिए 300 और 5100 के टारगेट के लिए आप उसमें अपना पुट बाय कर सकते हैं, और हेज के लिए 500 पॉइंट दैट इज 50,000 का आप अपना हेज कीजिएगा। इस लेवल के ऊपर होल्ड करके रखता है अपने आप को, तो या तो 5500 को ब्रेक करके, मतलब ये 5500 है, या ब्रेक करके इसके ऊपर जाएगा तो बाय ऑन डिप बन जाएगा। इन केस ऐसा होता है कि बिल्कुल ही फ्लैट ओपनिंग करता है तो ये लेवल बनेगा। तो इन दोनों लेवल के ऊपर जाने के बाद अपना कॉल बाय कीजिएगा। यहां से अगर चेक करेंगे तो 850 और 51 बनेगा, और अगर यहां से जाएगा तो पहला टारगेट ये रहेगा और दूसरा टारगेट आपका 800 से लेके 850 रहेगा, और हेज के लिए 500 पॉइंट आप यूज कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा लेवल वाइज। लेकिन अगर मैं आपको यहाँ ऑप्शन स्ट्रेटजी दिखाऊं तो ऑप्शन स्ट्रेटजी मेरे पास में आपके लिए यहाँ पे 3 लाख का ऑप्शन स्ट्रेटजी है। इसको भी थोड़ा सा मुझे ऊपर करना पड़ेगा सो दैट आपको सारे लेग्स नजर आ जाए। अब आप मेरे फेस के ऊपर जा चुका है। चलिए यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर हम 11 सितंबर का एक्सपायरी ले रहे हैं। पहला लेग बाय है, बाकी दोनों लेग सेल है। हम क्या करेंगे, 5800 को बाय करेंगे। अभी जो हमारा इन द मनी है तो 5800 पे बाय करेंगे। 49,800 जो हमारा इमीडिएट सपोर्ट है, मतलब 50,000 से नीचे हम जाकर सेल करेंगे ताकि मार्केट अगर अचानक डिप भी कर गई तो भी कहीं ना कहीं हम सिक्योर फील करेंगे। और देखिए यहाँ पर जो आप लाइन देख रहे हैं ना, अचानक मार्केट भाग भी गई ना नीचे की तरफ तो भी कहीं ना कहीं आपको प्रॉफिट मिलेगा। और 49,400 का फिर एक और लॉट आप सेल करेंगे, तीनों पुट हैं। और यहाँ पर आप क्या करेंगे, दोबारा बता रहा हूँ, 5800 put buy, 49,800 and 49,400 का पुट सेल करेंगे आप। ये तीन लेग बनेंगी। इसमें आपका कैपिटल रिक्वायरमेंट पड़ेगा लगभग नाइन्टी थाउजेंड के आसपास, और यहाँ पर आपका मैक्सिमम प्रॉफिट रहेगा once again ten to twelve percent का।
सेफ रहेंगे 48,710 तक, और अगर ये फिफ्टी फाइव हंड्रेड के ऊपर जाएगा तभी आपको लॉस होगा। और ये लॉस कितना रहेगा मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर आपको 46 का लॉस रहेगा। अभी हमने डिस्कस किया कि इन केस ऐसा होता है कि 5500 को होल्ड कर लेता है banknifty, तो हम आराम से एग्जिट कर जाएंगे 5550 तक, 650 तक। उसके नीचे जाने के बाद में परफेक्ट क्लोजिंग तक रहेगा तो हम आराम से उसको होल्ड कर सकते हैं। तो ये आपके लिए एक सेफ जोन रहेगा इन बैंक। अगला इंडेक्स रहेगा हमारे पास में mid cap nifty. Mid cap nifty में जो इमीडिएट सपोर्ट है that is coming around 13,080 से लेके 100 का। तो ये आपके लिए एज ऑफ नाउ अभी तो रेसिस्टेंस और सपोर्ट दोनों बना हुआ है, लेकिन अगर इसके नीचे जाएगा तो ये रेसिस्टेंस बन जाएगा। तो इन केस ऐसा होता है कि मार्केट ऊपर ओपन करेगा तो इन्हीं लेवल के आसपास डिप करके राइज करे तो आप बाय कीजिएगा, और अगर नीचे ओपन करेगा और इसको रिगेन करके बाय करे तो भी आप बाय कर सकते हैं for a target of 200 and 250 के लिए। और यहाँ पर आपका कल के एक्सपायरी ना लो तो ठीक रहेगा, और आप नेक्स्ट एक्सपायरी पे जाकर 300 पॉइंट का हेज कीजिएगा, ठीक है। और इन केस ऐसा होता है कि इन लेवल को होल्ड नहीं कर पाता है और वापस नीचे गिरना शुरू करेगा तो आप 13040 के नीचे ब्रेक होने के बाद में आप अपना पुट बाय करेंगे, तो इसमें आपका 12950 फॉलोड बाय 900 के टारगेट के लिए आप अपना पुट बाय कर सकते हैं और हेज के लिए 300 पॉइंट नीचे नेक्स्ट एक्सपायरी का अपना पुट सेल कीजिएगा। और कल के लिए शुरुआत के लिए अगर आपको कोई ट्रेड समझ में ना आए तो banknifty में 920 स्ट्रेटजी आप ले सकते हैं, मिड कैप में नहीं, banknifty में, बिकॉज अभी लग रहा है कि banknifty ज़्यादा रिएक्ट करेगा as compare to rest of the index. तो 920 में उसमें ऐड करना भूल गया था, तो 920 की स्ट्रेटजी के साथ अपना banknifty के अपनी शुरुआत कर सकते हैं। और बाकी ये हमारा आउटलुक रहेगा मिड कैप के लिए। चलिए कुछ स्टॉक्स के चार्ट्स को भी स्टडी कर लेते हैं। तो हमारा पहला पिक रहेगा एसबीआई कार्ड। एसबीआई कार्ड को मैंने स्पेसिफिकली इसलिए पिक किया है क्योंकि लास्ट सेशन का सबसे हाईएस्ट गेनर था। तो इन केस ऐसा होता है कि कोई स्टॉक काफी बड़ी मूव करता है और एक क्रूशियल लेवल के ऊपर जा आकर अपने आप को होल्ड कर लेता है विच इज 800। तो अगर ये इसको होल्ड कर लेगा जो अभी करंट क्लोजिंग है तो ये फर्दर राइज करेगा। तो हम क्या करेंगे, 805 के ऊपर जाने के बाद में वेट करेंगे और अगर इसके ऊपर चला जाता है तो आराम से 813 से लेके 820 के टारगेट के लिए राइज करता है, तो आप सिक्स रुपीज का यहाँ पे स्टॉप लॉस रखेगा। इन केस ऐसा होता है कि नीचे गिरना शुरू करेगा तो आप क्या करेंगे, 795 से लेके 794 का अगर ये लेवल है इसको होल्ड नहीं कर पाता और ब्रेक करना शुरू कर देगा, तो ये वापस से जो ये हमारा गैप बना है इसको फिल करने के लिए प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए नीचे आएगा। तो आप यहाँ पर आराम से सेवन एटी सेवन का पहला टारगेट रखिएगा और सेकंड टारगेट आपका रहेगा 780 का। तो उस बेसिस पे यहाँ पर भी आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा 6 पॉइंट का रहेगा। तो इस बेसिस पे आप अपना एसबीआई में ट्रेड कर सकते हैं। सेकंड पिक रहेगा हिंद पेट्रो। हिंद पेट्रो ने क्या किया है, ये जो हमने ट्रेंड लाइन प्लॉट किया है इसी के ऊपर आके हर बार बाउंस करता है। तो जब तक ये इसके ऊपर रहेगा, मतलब आप मान के चलेगा ये आपके लिए सपोर्ट है, जब तक ये इसके ऊपर रहेगा और ऊपर रहते रहते अगर ये 437 या 36 को अगर ब्रेक करके होल्ड कर लेता है, जैसे आप यहाँ देखेंगे, तो ये फर्दर राइज करेगा, जिसमें आपका टारगेट रहेगा 441 का एंड 445 के सेकंड टारगेट रहेंगे और यहाँ पर 4 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस बन सकता है। इसके बीच में कोई ट्रेड मत कीजिएगा बिकॉज ये हो सकता है कि नीचे लाइन के उस पर टच करके वापस से बाउंस बैक करे। जब ये नीचे की तरफ ब्रेक करेगा विच इज 432 ये जब नीचे की तरफ ब्रेक करेगा तो यहाँ पर आपका सेल इनिशिएट हो जाएगा। तो 428 एंड 424 के टारगेट के लिए आप यहाँ पर इसको सेल कर सकते हैं और यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस रहेगा 4 पॉइंट का। और ये जो आपके लिए ट्रेंड लाइन है ये इंपॉर्टेंट लाइन है, इसके और इस हॉरिजॉन्टल लाइन के बीच में कोई ट्रेड मत लीजिएगा बिकॉज ये इंडिकेट करेगा नॉन डिसिसिवनेस। और जो हमारा रिसेंटली जो कंसोलिडेशन हुआ था उसके ऊपर एक लाइन ड्रॉ कीजिएगा, उसको जाने दीजिएगा, उसके ऊपर होल्ड करके थोड़ी देर वहां स्टे करे और बाउंस करे, तब आपको बाय करना है हिंद पेट्रो। हमारा अगला पिक रहेगा आरती इंडस्ट्रीज। आरती इंडस्ट्रीज में एक लाइन हमने ड्रॉ किया है 600 पे एज अ सपोर्ट, और जितने भी रिसेंट हाई बने हैं उनको हमने कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन प्लॉट कर दिया है। और अगर इस ट्रेंड लाइन को चेक करेंगे तो this is coming around 608। तो आप पहले हम लाइन जो हमारे लेवल्स हैं उनको मार्क कर लेते हैं 608 एंड 600। तो ये वो लेवल है जो इस टाइम सपोर्ट है। अगर ये ब्रेक करेगा तो फर्दर फॉल करेगा। तो 594 एंड 598 के टारगेट रहेंगे फॉलिंग साइड में। और अगर ये ब्रेक करेगा जो ये हमारे पास ट्रेंड लाइन है तो ये ऊपर भागेगा। तो इसमें हमारे पास देखिए 620 तक आराम से जा सकता है। तो 614 एंड 620 के टारगेट रहेंगे, दोनों तरफ आपका 5 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। तो गाइस ये रहेगी हमारे एनालिसिस कल के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then take care, have a nice day.